Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम करेंगे multiplication and division of decimal numbers. Friends, इस वीडियो में मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगी जिससे आप डेसिमल नंबर्स की Multiplication और Division बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Now friends, multiplication of decimal numbers is nothing but multiplication of fractions only. कैसे? Let's see. Question है 1.2 मल्टीप्लाइड बाय 4। अब फ्रेंड्स यहाँ पे डेसिमल नंबर है 1.2, तो 1.2 को मैं लिख सकती हूँ 12 बाय 10। तो ये क्या बन गया? एक फ्रैक्शन बन गया। डेसिमल नंबर को मैंने एक फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया। अब फ्रेंड्स देखिए ये क्या है, ये Multiplication ऑफ फ्रैक्शन ही तो बन गई अभी जो हमने करी थी, 12 बाय 10 इंटू 4। बस फ्रेंड्स यहाँ पे डिफरेंस ये आ जाता है कि जो ये डिनोमिनेटर में 10 आया है ना, हमें इसे छेड़ना नहीं है, हमें इसको सिंप्लीफाई नहीं करना। चाहे ये ऊपर हमारा ऊपर वाले नंबर से न्यूमरेटर से सिंप्लीफाई हो रहा हो, हमें नीचे 10 100 जो डिनोमिनेटर में होता है उसे नहीं छेड़ना, क्योंकि इसकी मदद से हम आखिरी में अपना डेसिमल नंबर फॉर्म करते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, वही न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो 12 इंटू 4 इज 48 और नीचे है हमारा 10। So we have got 48 by 10। अब फ्रेंड्स इस फ्रैक्शन को मेरे को डेसिमल नंबर में दोबारा चेंज करना है, तो वो क्या बनेगी, वो डेसिमल नंबर बन जाएगा 4.8। क्यों? क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर में एक जीरो है, तो मैं ऊपर न्यूमरेटर में एक, एक प्लेस बाद डेसिमल पॉइंट लगा दूंगी पीछे से, तो इसलिए मेरा आंसर आ जाता है 4.8। अब फ्रेंड्स ये जो मेथड है ये कहीं ना कहीं लेंदी हो जाता है। पहले हम डेसिमल नंबर को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं, फिर हम फ्रैक्शन को डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करते हैं। तो आइए एक हम सिंपलर मेथड भी इसका सीख लेते हैं। उसमें हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि पहले हम इन नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे एज्यूमिंग कि कोई डेसिमल पॉइंट है ही नहीं। जैसे कि हम करेंगे 12 into 4 which is equals to 48। मैंने जो डेसिमल पॉइंट था उसको इग्नोर कर दिया और सिंपली मैंने नंबर्स को मल्टीप्लाई करा तो मेरे पास आया 48। अब देखिए हमें इसमें डेसिमल पॉइंट कहाँ लगाना है। जितने प्लेस बाद यहाँ पर डेसिमल नंबर में डेसिमल पॉइंट है उतने ही प्लेसेस बाद हम अपने आंसर में भी लगा देंगे। तो हम एक, एक प्लेस बाद डेसिमल पॉइंट लगा लेते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है 4.8। देखिए जो पहले मेथड करा था उसका भी यही आंसर था, इस मेथड से करा है इसका भी यही आंसर आया है, but it is a simpler method.
अब इसी मेथड से let's do another question. 1.2 multiplied by 0.6। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम इन डेसिमल पॉइंट्स को थोड़ी देर के लिए भूल जाते हैं और हम मल्टीप्लाई करेंगे 12 को 6 से, which is equals to 72। अब फ्रेंड्स हमें देखना है कि हमें डेसिमल पॉइंट कहाँ लगाना है। देखिए दो डेसिमल नंबर्स हैं, ठीक है, और दोनों में कहाँ कहाँ डेसिमल पॉइंट है, एक प्लेस बाद। तो हम करें, हम जो आंसर में कहाँ डेसिमल पॉइंट लगाएँगे, हम करेंगे दो प्लेसेस बाद, क्योंकि दो डेसिमल नंबर्स हैं, दोनों में एक एक प्लेस बाद डेसिमल पॉइंट है। तो अब हम आंसर में दो प्लेसेस बाद डेसिमल पॉइंट लगाएँगे, तो यहाँ पर लगाएँगे हम, तो हमारा ये आ जाता है 0.72, जिसे हम लिखते हैं 0.72। हम डेसिमल पॉइंट से पहले फ्रेंड्स 0 लिख देंगे, तो this is our answer 0.72। Next question, 1.2 multiplied by 2.25। तो फ्रेंड्स अब दो डेसिमल नंबर्स हैं, इन्हें हमें मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम इनके डेसिमल पॉइंट्स को इग्नोर कर देते हैं और हम सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे 12 को 225 से, हमें मिलता है 2700, 2700 मिलता है। अब डेसिमल पॉइंट कहाँ लगाएँगे, देखिए यहाँ पर एक डेसिम, एक प्लेस बाद डेसिमल पॉइंट है और यहाँ पर दो प्लेसेस बाद डेसिमल पॉइंट है, तो कितने प्लेसेस हुए इन टोटल, 3। तो यहाँ पर 3 प्लेसेस बाद हम डेसिमल पॉइंट लगाएँगे। तो इधर पीछे से हम प्लेसेस काउंट करते हैं ना, तो हमारे पास इधर हमने पॉइंट लगा दिया, तो हमारा आंसर आ गया 2.700, जिसे हम सिंपली लिखेंगे 2.7। Now let's do a word problem. अभी तक फ्रेंड्स क्या होता था कि वर्ड प्रॉब्लम्स में आपको नंबर्स गिवन होते थे, अब उनमें आपको डेसिमल नंबर्स गिवन होंगे। जैसे कि ये वर्ड प्रॉब्लम है, the length of a rectangle is 7.1 centimetre and its breadth is 2.5 centimetres, what is its area. तो फ्रेंड्स एक रेक्टेंगल है, उसकी लेंथ और ब्रेथ हमें गिवन है, किसमें, डेसिमल नंबर्स में, हमें उसका एरिया फाइंड करना है। We know that the area of a rectangle is length into breadth. बस लेंथ हमें गिवन है 7.1 और ब्रेथ 2.5 है, तो इन्हें हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। कैसे, हम पहले इग्नोर कर देंगे डेसिमल पॉइंट्स को, हम सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे 71 को 25 से, जो होता है 1775। अब हम डेसिमल पॉइंट लगाएँगे कितने प्लेसेस बाद, देखिए यहाँ पे भी एक प्लेस बाद है और उधर भी एक प्लेस बाद है, यानी दो प्लेसेस बाद हम डेसिमल पॉइंट लगा देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा 17.75 स्क्वायर सेंटीमीटर्स। तो ये हमारा आंसर है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको एग्जाम में वर्ड प्रॉब्लम्स आएँगी डेसिमल नंबर्स को लेकर।
तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट टॉपिक हम देख रहे हैं कि किसी भी डेसिमल नंबर को हम 10, 100 और 1000 से कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि 2.734 को हमें मल्टीप्लाई करना है 10 से। तो जैसे कि अभी तक फ्रेंड्स हमने करा था कि हम थोड़ी देर के लिए इस डेसिमल पॉइंट को भूल जाते हैं और सिंपली इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमारे पास आता है 27340। अब हम देखेंगे कि ऊपर कितने डेसिमल प्लेसेस बाद हमने पॉइंट लगाया हुआ है, तीन प्लेसेस बाद। तो इधर भी हम तीन प्लेसेस बाद डेसिमल पॉइंट लगा देंगे। So this is our answer 27.340, जिसे हम 27.34 लिख सकते हैं। तो ये हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसी तरह से अगर हमें इसे मल्टीप्लाई करना है 100 से, तो जब भी हम ऐसे ही कर लेंगे, पहले हम डेसिमल पॉइंट को भूल जाते हैं, इग्नोर कर देते हैं और सिंपली दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है हमारे पास। अब हम देख रहे हैं ऊपर कि भाई वही तीन प्लेसेस बाद डेसिमल पॉइंट है, तो इधर भी हम तीन प्लेसेस बाद डेसिमल पॉइंट लगा देंगे। तो अब डेसिमल पॉइंट यहाँ लगता है और हमारा आंसर आता है 273.400 यानी 273.4, राइट। अब फ्रेंड्स इस डेसिमल नंबर को जब हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले हम सिंपली इनको मल्टीप्लाई कर देंगे इग्नोरिंग द डेसिमल पॉइंट, तो ये आता है हमारे पास। अब हमें पता है कि हमारे जो डेसिमल नंबर है उसमें तीन प्लेसेस बाद पॉइंट डेसिमल पॉइंट है, तो इधर भी हम तीन प्लेसेस बाद डेसिमल पॉइंट लगा देंगे। So we have got our answer as 2734.0, या इसे हम सिंपली 2734 भी लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक तो हमने ये मेथड देख लिया है जिससे कि हम आसानी से एक डेसिमल नंबर को मल्टीप्लाई कर सकते हैं 10, 100 या 1000 से। पर इससे भी एक और आसान तरीका है जो मैं आपको अब बताने जा रही हूं, तो ध्यान से सुनिए। देखिए इन तीनों केसेस को देखिए एक बार दोबारा। पहले केस में जब हमने 2.734 को 10 से मल्टीप्लाई करा, 10 यानी जिसमें एक जीरो है, तो जो मेरा आंसर आया उसमें क्या हुआ कि जो डेसिमल पॉइंट था वो एक प्लेस राइट में शिफ्ट हो गया है। देखिए 2.734 था और आंसर आया 27.34, तो जो डेसिमल पॉइंट था वो एक प्लेस राइट में शिफ्ट हुआ है जब मैंने 10 से मल्टीप्लाई करा जिसमें एक जीरो है। अब जब इसी नंबर को मैंने 100 से मल्टीप्लाई करा जिसमें दो जीरोस हैं, तो जो मेरे आंसर आया उसमें डेसिमल पॉइंट दो प्लेसेस राइट में शिफ्ट हो गया है। दो जीरोस में दो प्लेसेस राइट में शिफ्ट हुआ। इसी तरह से जब मैंने इस डेसिमल नंबर को 1000 से मल्टीप्लाई करा जिसमें तीन जीरोस हैं, तो आंसर में डेसिमल पॉइंट तीन प्लेसेस राइट में शिफ्ट हो गया है।
तो इससे फ्रेंड्स हमें ये पता चलता है कि जब हम किसी डेसिमल नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं 10, 100 या 1000 से तो डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होता है राइट की तरफ। अब वो कितने प्लेसेस शिफ्ट होता है राइट की तरफ ये डिपेंड करेगा कि हम कितने कि जिससे हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसमें कितनी नंबर ऑफ जीरोस हैं। अगर हम 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं जिसमें एक जीरो है तो डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होगा एक प्लेस राइट में। अगर 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं जिसमें दो जीरो हैं तो पॉइंट मूव होगा दो प्लेसेस राइट में। और थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे जिसमें तीन जीरोस हैं तो डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होगा राइट में तीन प्लेसेस। तो फ्रेंड्स ये हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस हम सिंपली ऐसे भी अपना आंसर निकाल सकते हैं। अब फ्रेंड्स कुछ लोगों को कंफ्यूजन ये हो जाती है कि ये जो डेसिमल पॉइंट है वो राइट में शिफ्ट करेंगे या लेफ्ट में शिफ्ट करेंगे। देखिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं डेसिमल नंबर को। हम जब भी Multiplication करते हैं तो वो जो नंबर होता है वो बड़ा हो जाता है, राइट? और वो बड़ा कब होगा? जब हम डेसिमल पॉइंट को राइट में शिफ्ट करेंगे। 2.734 को जब हमने 27.34 हमने आंसर लाया तो 27.34 बड़ा है 2.734 से। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप याद रख सकते हैं कि आपको नंबर बड़ा चाहिए और वो बड़ा जब भी होगा जब हम राइट में डेसिमल पॉइंट को शिफ्ट करेंगे। ओके, तो आइए अब इसी मेथड से हम मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है 4.86 मल्टीप्लाइड बाय 10। अब जल्दी से आंसर लिखेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे हमारे पास 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं यानी एक जीरो है, तो हम डेसिमल पॉइंट को राइट में एक प्लेस शिफ्ट कर देंगे तो हमारा आंसर आ गया 48.6। बस यही करना है हमने। अब जब हमने 4.86 को 100 से मल्टीप्लाई करना है तो 100 में दो जीरोस हैं तो हम डेसिमल पॉइंट को दो प्लेसेस राइट में शिफ्ट कर देते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है 486.0 या इसे सिंपली हम 486 भी लिख सकते हैं। Now if we multiply 4.86 by 1000, 1000 में तीन जीरोस हैं, तो अब देखिए फ्रेंड्स जब हमें तीन जीरोस गिवन है तो यानी हमें तीन प्लेसेस राइट में शिफ्ट करना है। तो तीन प्लेसेस राइट में वो कैसे शिफ्ट होगा? जब हम एट सिक्स के बाद एक जीरो ऐड करेंगे, फोर एट सिक्स जीरो, फिर हमें डेसिमल पॉइंट लगाना है, फिर हम लिखेंगे जीरो और इसे हम सिंपली क्या लिख सकते हैं, फोर एट सिक्स जीरो।
अगर फ्रेंड्स आपको ऐसे केसेस में कोई कंफ्यूजन होती है तो आप क्या कर सकते हैं, आप देखिए 4.86 को आप पहले लिख सकते हैं 4.86000। आप इसमें यहाँ पर डेसिमल पॉइंट के बाद जितनी मर्जी जीरो लगा सकते हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, आप जितनी मर्जी जीरोस यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब आप इस डेसिमल पॉइंट को तीन प्लेसेस शिफ्ट कर सकते हैं, तो इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होएगी। जब हमने शिफ्ट किया तो देखो वही आंसर आ जाएगा हमारा 4860 पॉइंट, फिर आपका डेसिमल पॉइंट लग रहा है, ठीक है। तो जिसे सिंपली हम 4860 भी लिख सकते हैं। आइए और ऐसे कुछ क्वेश्चंस करते हैं। 0.5 मल्टीप्लाइड बाय 10, तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम 10 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं जिसमें एक जीरो है, तो हम डेसिमल पॉइंट को राइट में एक प्लेस शिफ्ट कर देते हैं, तो हमारे पास आ जाता है 5.0, जिसे सिंपली हम लिख सकते हैं 5। अब नेक्स्ट है, जब हम 0.5 को मल्टीप्लाई कर रहे हैं 100 से, तो फ्रेंड्स अब देखिए हमें दो प्लेसेस शिफ्ट करना पड़ेगा डेसिमल पॉइंट। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि भाई दो प्लेस तो है नहीं, तो इसे आप सिंपली लिख ले पहले 0.500, जितनी मर्जी जीरोस आप ऐड कर सकते हैं डेसिमल पॉइंट के बाद। अब आप इसको डेसिमल पॉइंट को दो प्लेसेस राइट में शिफ्ट करिए, तो आप लिखेंगे 50.0, जिसे आप सिंपली लिख सकते हैं 50। Now next, when we multiply 0.5 by 1000, अब 1000 से कर रहे हैं तो हमें डेसिमल पॉइंट को तीन प्लेसेस राइट में शिफ्ट करना होगा। वो आपको दिख रहे हैं कि इधर वो प्लेसेस है नहीं, तो आप सिंपली पहले जीरोस लिख लीजिए उसके आगे और फिर डेसिमल पॉइंट को मूव कर दीजिए तीन प्लेसेस राइट में, तो हमारे पास आंसर आ जाता है 500.0 यानी 500। तो ठीक है फ्रेंड्स, देखिए कितना आसान है किसी भी एक डेसिमल नंबर को 10, 100 या 1000 से मल्टीप्लाई करना। अब हम सीखेंगे Division of Decimal Numbers. तो फ्रेंड्स देखिए Division of Decimal Numbers हम वैसे ही करेंगे जैसे कि अभी हमने डिवीजन ऑफ फ्रैक्शंस करी थी। बस यहाँ पे जो चेंज आता है वो ये है कि हमें डेसिमल नंबर को पहले एक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होता है। फॉर एग्जाम्पल 1.5 डिवाइडेड बाय 3, तो जो 1.5 डेसिमल नंबर है इसको पहले हम फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ये बन जाता है 15 बाय 10। बस अब देखिए हमें वही सब करना है, हम डिवीजन साइन की जगह Multiplication साइन लिख लेंगे और डिवीजन साइन के बाद जो नंबर है उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे। तो ये हमारा अब क्वेश्चन बन जाता है 15 by 10 multiplied by 1 by 3।
अब फ्रेंड्स इसे हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। पर सिंप्लीफाई करते हुए हम कोशिश ये करेंगे फ्रेंड्स कि जो डिनोमिनेटर में टेन है टेन है हंड्रेड है, हम इसे ना छेड़ें, क्योंकि हमें बाद में जो फ्रैक्शन है उसे फिर से डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करने में ये हमारी मदद करेगी। तो बाकी उसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Three into five equals to fifteen. तो देखिए अब हमारे पास क्या आया, फाइव बाय टेन। अब अगर आप सोच रहे हैं कि आप इसको आगे सिंप्लीफाई कर लें तो फ्रेंड्स मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसको आगे सिंप्लीफाई ना करें। हम Division of Decimal Numbers कर रहे हैं तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम एक डेसिमल नंबर की फॉर्म में ही आंसर दें rather than in fraction form. तो अब जो ये टेन है मैं इसकी मदद से ये फाइव को एक डेसिमल नंबर बना लेती हूँ, तो मेरा आंसर आ जाता है zero point five. Now next question, zero point eight four divided by four point two. अब देखिए सबसे पहले इन दोनों ही डेसिमल नंबर्स को हम फ्रैक्शन फॉर्म में ले आते हैं, तो 0.84 बन जाएगा 84 बाय 100 और 4.2 लिखेंगे हम 42 बाय 10। अब दोनों फ्रैक्शंस आ गई हैं तो इनको डिवाइड करना है तो वही कर लेंगे हम, डिवीजन साइन की जगह Multiplication साइन, और 42 बाय 10 का हम रेसिप्रोकल ले लेंगे जो होता है 10 बाय 42। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इसे हमें सिंप्लीफाई करना है, तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम जीरो से जीरो को कैंसिल करेंगे, क्योंकि देखिए जब इसको करने के बाद भी मेरे पास डिनोमिनेटर में टेन बचा हुआ है जिसकी हेल्प से मैं फिर से एक डेसिमल नंबर फॉर्म कर सकती हूँ। तो आगे जब हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको, 42 मल्टीप्लाइड बाय 2 इज 84, तो अब मेरे पास क्या बचा 2 बाय 10, जिसे मैं डेसिमल फॉर्म में लिखूँगी तो आंसर आ जाता है 0.2। फ्रेंड्स अगर आप ऊपर की स्टेज पे यहाँ पर आप जीरो से जीरो अगर कैंसिल नहीं भी करना चाह रहे तो आप वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, बट आपकी कैलकुलेशन आसान हो जाती है जब आप इसे ऐसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। हमें नीचे डिनोमिनेटर में एक टेन की जरूरत है, वो हमें मिल रहा है, तो इसलिए मैं कहूँगी कि जीरो से जीरो को आप कैंसिल कर दीजिए। Now let's do one more question. 27 divided by 0.003। तो पहले हम क्या करेंगे, ये जो डेसिमल नंबर है उसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लेते हैं, तो ये बन जाएगा थ्री अपॉन वन थाउजेंड। अब बस हमें इसे क्या करना है कि डिवीजन की जगह Multiplication का साइन और थ्री बाय वन थाउजेंड का हम ले लेंगे रेसिप्रोकल जो होता है वन थाउजेंड बाय थ्री। तो अब इसे हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Three multiplied by nine is twenty seven, so we are left with nine multiplied by one thousand which is equals to nine thousand. So friends, this is our answer.
Now let's do a word problem. A vehicle covers a distance of 43.2 kilometers in 2.4 liters of petrol. How much distance will it cover in 1 liter of petrol? तो फ्रेंड्स ये वर्ड प्रॉब्लम कह रही है कि एक जो व्हीकल है वो 2.5, सॉरी 2.4 लीटर्स ऑफ पेट्रोल में डिस्टेंस कवर कर रहा है 43.2 किलोमीटर्स, राइट। तो क्वेश्चन ये है कि वो एक लीटर पेट्रोल में कितना डिस्टेंस कवर करेगा। तो इसे फाइंड करने के लिए फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, हम डिवाइड करेंगे। 43.2 को हम डिवाइड करेंगे 2.4 से, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि एक लीटर पेट्रोल में ये व्हीकल कितना डिस्टेंस कवर करेगा। तो आइए इसे डिवाइड कर लेते हैं। पहले हम इन डेसिमल नंबर्स को फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये बन गया हमारा 432 divided by 10 divided by 24 by 10। तो अब इसे डिवाइड करने के लिए हम क्या करेंगे, डिवीजन साइन की जगह Multiplication साइन, और 24 बाय 10 का हम रेसिप्रोकल ले लेंगे जो होगा 10 बाय 24। अब फ्रेंड्स इसे हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो इधर देखिए हमारे पास न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों जगह 10 है, तो फ्रेंड्स हम 10 को 10 से कैंसिल कर देंगे। यहाँ पे आप ये मत सोचिए कि मैं करूं या नहीं करूं, आप कर दीजिए, क्योंकि पूरा 10 पूरे 10 से यहाँ पर कैंसिल हो रहा है। ओके, इसी अगर इसकी जगह 100 भी होता ना कि नीचे 100 ऊपर 100, तो आप जब भी उसको कैंसिल करते। अब जब हम इसको फ्रेंड्स फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास न्यूमरेटर में आ जाता है 18। तो इसका मतलब ये जो व्हीकल है ये एक लीटर पेट्रोल में 18 किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर करेगा। अब नेक्स्ट टॉपिक में फ्रेंड्स हम देखेंगे कि division of decimal number by 10, 100 and 1000 कैसे करें। So when a decimal number is divided by 10, 100 और 1000, the decimal point is shifted to the left by as many places as there are zeros. अब फ्रेंड्स देखिए इधर, अभी हमने जब देखा था कि जब हम Multiplication of Decimal Number कर रहे थे बाय 10, 100 एंड 1000, तो उसमें हमने देखा था कि डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होता है राइट में। अब जब हम डिवाइड कर रहे हैं डेसिमल नंबर को 10, 100 या 1000 से, तो डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होगा लेफ्ट में। और कितना लेफ्ट में शिफ्ट होगा? जितनी नंबर ऑफ जीरोस हैं। और left friends decimal point left में क्यों शिफ्ट होगा? क्योंकि जब हम डिवाइड करते हैं तो जो नंबर होता है वो छोटा हो जाता है। तो आइए इसके कुछ हम क्वेश्चंस देखते हैं।
31.5 divided by 10. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इस डेसिमल नंबर को हमें 10 से डिवाइड करना है। 10 यानी जिसमें एक जीरो है, तो हम डेसिमल पॉइंट को एक प्लेस लेफ्ट में शिफ्ट कर देंगे। तो आंसर क्या आएगा? 3.15। जो 31.5 था वो बन गया 3.15। तो देखिए नंबर क्या है, छोटा हो गया, राइट। अब इसी तरह से अगर हम 31.5 को डिवाइड करें 100 से, 100 यानी जिसमें दो जीरोस हैं, तो हम डेसिमल पॉइंट को दो प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट कर देंगे, यानी इससे पहले 3 से पहले ले आएंगे, तो ये बन जाएगा 0.315, या इसे हम लिख सकते हैं 0.315। Now next when we divide 31.5 by 1000, अब 1000 में फ्रेंड्स तीन जीरोस हैं, तो हम डेसिमल पॉइंट को थ्री प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट करेंगे। अब फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे कि भाई लेफ्ट में तो मेरे पास दो ही प्लेसेस हैं, तो अब मैं क्या करूं? तो इस केस में भी फ्रेंड्स हम थ्री से पहले जीरोस लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको उसमें Multiplication के केस में बताया था कि डेसिमल पॉइंट के बाद हम जितनी मर्जी जीरोस ऐड कर सकते हैं, इसी तरह से हम होल नंबर से पहले जितनी मर्जी जीरोस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जब मैंने इसको ऐसे लिख लिया zero zero thirty one zero zero three one point five, तो अब मेरा कर सकती हूँ मैं तीन प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट आराम से डेसिमल पॉइंट को, तो मेरे पास आंसर आ जाता है zero point zero three one five. ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए इसी पर मैं आपको जल्दी से और थोड़े से क्वेश्चंस करवा देती हूँ, आप ज, आप जल्दी से मेरे को आंसर बताते जाइए। अब इधर है 1000.8 डिवाइडेड बाय 10, तो इसमें एक जीरो है, 10 में एक जीरो है, तो डेसिमल पॉइंट को हम लेफ्ट एक प्लेस शिफ्ट कर देंगे, हमारे पास आंसर आ जाता है 100.08। बस आपको ध्यान से डेसिमल पॉइंट को मूव करना है और कुछ नहीं है इसमें। अब जब इसी नंबर को हम 100 से डिवाइड कर रहे हैं जिसमें दो जीरोस हैं, तो डेसिमल पॉइंट को दो प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट कर दीजिए यहां पर, तो आंसर आ जाएगा 10.008। अब जब इस नंबर को हम 1000 से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल पॉइंट तीन प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा, यहां आ जाएगा डेसिमल पॉइंट, तो आंसर आ जाता है 1.0008। Next question is 0.5 divided by 10। तो फ्रेंड्स यहां पर भी देखिए, अब ये जो डेसिमल पॉइंट है इसको हम कितने प्लेसेस शिफ्ट करेंगे लेफ्ट में? यस, वन प्लेस हम शिफ्ट कर देंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाता है 0.05।
Now next when we divide 0.5 by 100, तो फ्रेंड्स अब देखिए, अगर आप सोच रहे हैं कि भाई मैं अब मेरे को दो प्लेसेस शिफ्ट करना है लेफ्ट में, तो दो प्लेसेस तो है नहीं, तो हम इधर उतनी ही जीरोस हम पहले लिख लेंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 0.005। देखिए यहाँ पर आप इधर इधर जीरोस लगा लीजिए और फिर आप डेसिमल पॉइंट को शिफ्ट कर लीजिए दो प्लेसेस। अब इसी तरह से फ्रेंड्स जब हम 0.5 को 1000 से डिवाइड कर रहे हैं तो फिर से मैं क्या करूंगी, मैं इधर जीरोस लगा लूंगी। मेरे को तीन प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट करना है तो मैं इधर जीरोस ऐड कर लूंगी, तो मेरे पास आंसर आ जाता है 0.0005। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप division of decimal numbers by 10, 100 and 1000 काफी आसानी से कर सकते हैं। बस याद रखिए कि जितनी जीरोस है उतने आपको प्लेसेस शिफ्ट करना है डेसिमल पॉइंट को लेफ्ट में।